स्वागत है दोस्तों आप सभी का आपके अपने YouTube channel just smart knowledge में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम क्लास 11 का जो हिस्ट्री का सिलेबस है, यानी कि जो सब्जेक्ट है, उसी का चैप्टर फोर है जिसका नाम है इस्लाम का उदय और विस्तार, इस चैप्टर को पढ़ने वाले हैं। बेसिकली इस चैप्टर में हम पैगंबर मोहम्मद के बारे में बात करने वाले हैं, इस्लाम के उदय के बारे में बात करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और हमारे सोशल मीडिया के अकाउंट पे आपने फॉलो नहीं किया है तो जाइए, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके आप हमें फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए जैसा कि आपका जो चैप्टर है उसका नाम है इस्लाम का उदय और विस्तार। तो आज का जो हमारा मेन पॉइंट है, यानी कि इस वीडियो का जो सबसे बड़ा टॉपिक है वो है अरब में इस्लाम का उदय। हम इसी के बारे में पूरी बात करने वाले हैं, धर्म, निष्ठा, समुदाय और राजनीति के बारे में। तो देखिए सबसे पहले तो हम जानते हैं कि इस्लाम है क्या। तो देखिए बेसिकली इस्लाम एक धर्म है, जैसे हमारा हिंदू धर्म है, ठीक है, वैसे ही एक इस्लाम भी धर्म है। अब ये अरब में इस्लाम का उदय कैसे हुआ, उसका विस्तार कैसे हुआ, इस बारे में हम जानकारी लेने वाले हैं जो आपके चैप्टर में दिया हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले तो हमें इस्लामी क्षेत्रों के बारे में जानकारी के हमारे पास क्या-क्या स्रोत हैं, ठीक है। तो देखिए उनके स्रोत क्या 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 हैं। पैगंबर मोहम्मद के कथन जो कि किसमें लिखे गए हैं, कुरान में, ठीक है। पैगंबर मोहम्मद के कथन और कार्यों के अभिलेख, कुरान के बारे में टीकाएँ, इतिवृत्त, तवारीख, जीवन चरित्र, प्रियदर्शी वृत्तांत यानी जैसे अखबार हो गए, ऐतिहासिक और अर्ध ऐतिहासिक रचनाएं, दस्तावेजी प्रमाण, प्राचीन इमारतें आदि। मतलब इन सभी से हम जो इस्लामिक क्षेत्र है, इस्लामिक इतिहास है, उसके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं, ठीक है। तो वहीं आगे बात करते हैं जो हमारे टॉपिक्स आते हैं उनके बारे में। तो सबसे पहले हमारा टॉपिक है कि अरबी समाज में उनकी जीवन शैली कैसी थी, यानी कि जो हमारा इस्लाम था वहाँ पे अरबी समाज की हम बात कर रहे हैं, तो वहाँ पे उनकी जीवन शैली कैसी थी। चलिए उनकी जीवन शैली के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट है, अरब के लोग कबीलों में बटे थे, ये खाना दोस्त जीवन व्यतीत करते थे। यानी कि जो अरबी लोग हुआ करते थे, इस्लामिक जो लोग थे, वो कबीलों में बटे बटे हुए थे। यानी कि जैसे मान लीजिए एक गांव है, यानी कि ये एक पूरा गांव है, उस समय गांव नहीं होते थे, हम मान लेते एक क्षेत्र है। तो यहाँ पे क्या होता था कि कुछ घर यहाँ पे हैं, कुछ घर यहाँ पे हैं, कुछ घर यहाँ पे हैं। और ये घर भी ऐसे नहीं होते थे कि मतलब हमेशा के लिए लोग वहीं पे रहते थे, ये खाना बदोश होते थे। यानी कि इस स्थान से इस स्थान पर चले गए, कभी इस स्थान से यहाँ पे चले गए, यानी कि एक स्थान को अपने मौसम के अनुसार ये बदलते रहते थे, ठीक है। इस्लाम के उदय से पहले, यानी कि अरब में इस्लाम का उदय हुआ उससे पहले सातवीं शताब्दी में अरब सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक और धार्मिक रूप से काफ़ी पिछड़ा हुआ था।
यानी कि जब इस्लाम का उदय हुआ तो उस समय अरब जो था वो सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक दृष्टि से और धार्मिक रूप से काफ़ी अच्छा बन गया था, लेकिन उससे पहले ये काफ़ी पिछड़ा हुआ था, ठीक है। उसके बाद अगला पॉइंट आता है कि इस्लाम के उदय से पहले एक खाना बदोश जनता जनजाति बैंडोस में अरब का वर्चस्व था। यानी कि इस्लाम का जब उदय हुआ उससे पहले की हम बात कर रहे हैं, तो एक खाना बदोश जनजाति बैंडोस, कहाँ पे? बैंडोस, वहाँ पे किसका वर्चस्व था? मतलब कि अरब में एक खाना बदोश जनजाति जिसका नाम है बैंडोस, उसका वर्चस्व था, ठीक है। और प्रत्येक कबीले के, यानी कि जो ये अरबी लोग हुआ करते थे, जो कबीले में रहते थे, इनके अपने अपने देवी देवता हुआ करते थे, ठीक है। मक्का में स्थित काबा, अभी हम काबा के बारे में आगे जानेंगे पूरी डिटेल में, यहाँ पे हम थोड़ा छोटा सा इंट्रो ले रहे हैं कि प्रत्येक कबीले के अपने देवी देवता होते थे और मक्का में स्थित काबा वहाँ का एक मुख्य धर्म स्थल था जिसे सभी मुसलमानों ने इसे पवित्र मानते थे। तो काबा क्या है? काबा मक्का में स्थित एक मुख्य धर्म स्थल था जिसे सभी मुसलमान एक पवित्र स्थान मानते थे, ठीक है। उसके बाद प्रत्येक कबीले का नेतृत्व एक शेख के द्वारा किया जाता था, यानी कि जैसे मान लीजिए आपका एक घर है, उस घर में एक मुखिया होता है, चाहे वो आपकी माँ हो या दादी या दादा हो, तो ऐसे ही वहाँ पे जो कबीले हुआ करते थे उसका नेतृत्व यानी कि उसका एक मुखिया होता था जिसे कहते थे शेख, ठीक है, जो कुछ हद तक पारिवारिक संबंधों के आधार पे है, लेकिन ज़्यादातर व्यक्तिगत साहस, बुद्धिमत्ता और उदारता के आधार पर चुना जाता था। यानी कि वैसे देखा जाए तो ये परिवार के आधार पे होते थे, जैसे जायदाद किसे मिलेगी बेट, अगर मतलब बाप की बेटे को, बेटे के उसके बेटे को, लेकिन कई बार क्या होता था व्यक्तिगत साहस के आधार पे, उसकी ताकत के आधार पे, उसकी उदारता के आधार पे, उसकी बुद्धि के आधार पे कई बार इसे और दूसरे तरीके से चुना जाता था, ठीक है। उनका मुख्य खाद्य यानी कि जो अरबी लोग हुआ करते थे उनका मुख्य खाद्य था खजूर। वहाँ के कुछ लोग शहरों में बस गए और व्यापार एवं खेती का काम करते थे। यानी कि धीरे धीरे जब इस्लाम का उदय हुआ वहाँ पे, ठीक है, तो ये लोग शहरों में बसने लगे और वहाँ पे अपना व्यापार करने लगे, ठीक है। तो पहला पॉइंट क्लियर हुआ आपका कि अरबी समाज और उनकी जीवन शैली कैसी थी। लोग कबीले में बैठे हुआ करते थे, खाना बदोश ज़िंदगी उनकी हुआ करती थी। इस्लाम के उदय से पहले कैसा अरब था, उसके बाद कैसा अरब हुआ, ठीक है, ये आपको बात बात पता चली। प्रत्येक कबीले के अपने देवी देवता हुआ करते थे। मक्का एक पवित्र स्थल था वहाँ का। प्रत्येक कबीले का नेतृत्व एक सेकिया सेकिया करता था, ठीक है, और वहाँ का मुख्य खाद्य जो था वो खजूर था। और फिर धीरे धीरे लोग शहरों में बस गए और अपना व्यापार करने लगे। अब आता है दूसरा पॉइंट। दूसरा पॉइंट आता है पैगंबर हज़रत मोहम्मद और इस्लाम, यानी कि अब हम जानने वाले हैं पैगंबर मोहम्मद के बारे में, ठीक है। तो देखिए क्या जानते हैं उनके बारे में। सन 612 के आसपास उन्होंने खुद को खुदा का संदेशवाहक यानी कि रसूल घोषित किया। किन्होंने? पैगंबर हज़रत मोहम्मद ने। तो यहाँ पे हम शॉर्ट फॉर्म ले लेते हैं पैगंबर मोहम्मद, ठीक है। तो सन 612 के आसपास उन्होंने खुद को खुदा का संदेशवाहक, जिसे अगर हम आ, उनके इस्लाम धर्म के आधार पे कहें तो रसूल घोषित किया। यहीं से इस्लाम धर्म की नींव पड़ी। उन्हें यह प्रचार करने का आदेश दिया गया था कि केवल अल्लाह की ही इबादत यानी आराधना की जानी चाहिए। यानी कि पैगंबर मोहम्मद जो थे उन्होंने इस्लाम धर्म की नींव डाली। और कब डाली? 612 ईस्वी के सन 612 के आसपास। कैसे डाली? कि मैं खुदा का एक संदेशवाहक हूँ, जिसे रसूल कहते हैं, ठीक है। और उन्होंने बोला कि केवल अल्लाह की ही आराधना पूजा की जानी चाहिए। वहाँ पे इस्लाम में पूजा नहीं कहते हैं, आराधना या इबादत कहते हैं, ठीक है। तो उन्हें उन्होंने क्या उपदेश दिया? केवल अल्लाह की ही आराधना की जानी चाहिए। उसके बाद पैगंबर मोहम्मद के संदेश ने मक्का के उन लोगों को विशेष रूप से प्रभावित किया जो अपने आप को व्यापार और धर्म के लाभों से वंचित महसूस करते थे। यह एक नई सामुदायिक पहचान थी। देखिए अब यहाँ पे इसका क्या मतलब है कि पैगंबर मोहम्मद के संदेश ने मक्का के उन लोगों को विशेष रूप से प्रभावित किया, यानी कि पैगंबर मोहम्मद ने संदेश दिया था उस उसने मक्का के उन लोगों को प्रभावित किया जो अपने आप को व्यापार और धर्म के लाभों से वंचित महसूस करते थे। यानी कि उन्हें पता ही नहीं था धर्म क्या होता है, व्यापार क्या होता है। तो पैगंबर मोहम्मद के इस वचन, मतलब जो उन्होंने संदेश दिया, उससे ये भी आकर्षित हुए और अपनी एक इन्होंने नई पहचान बनाई और उन्होंने इस सिद्धांत को भी स्वीकार कर लिया। उन्हें मुसलमान यानी कि मुस्लिम कहा जाता था। उन्हें कमायत के दिन मुक्ति और धरती पर रहते हुए समाज के संसाधनों में हिस्सा देने का आश्वासन दिया, ठीक है। अब देखिए पैगंबर मोहम्मद के अनुसार जो इबादत की विधियां हैं, यानी कि इबादत कैसे करनी चाहिए, आराधना कैसे करनी चाहिए, मुसलमानों को दैनिक प्रार्थना जिसे सलत कहते हैं, यानी कि मुसलमानों को दिन में प्रार्थना करनी चाहिए। नैतिक सिद्धांतों का उन्हें पालन करना चाहिए, जैसे खैरात बांटना, चोरी ना करना, ठीक है, और ना ही उसमें शामिल होना। तो ये चीज़ें थी पैगंबर मोहम्मद और इस्लाम के बारे में जुड़ी हुई, यानी कि इस्लाम का बेसिक उदय कहाँ से हुआ। तो पैगंबर मोहम्मद ने सन 612 में अपने आप को खुदा का संदेशवाहक बताया और यहीं से इस्लाम धर्म की नींव पड़ी और उन्होंने आदेश दिया कि केवल अल्लाह की ही इबादत की जानी चाहिए। पैगंबर मोहम्मद के इस संदेश को जो लोग इससे वंचित थे वो भी इससे जुड़े, ठीक है, चाहे वो व्यापारी हो, धार्मिक लोग हों, ठीक है। और उनने इबादत की विधियाँ भी बताई, वो विधियाँ क्या हैं आप देख सकते हैं, ठीक है। अब आता है आज का तीसरा टॉपिक, वो है हज़रत मोहम्मद यानी कि पैगंबर हज़रत मोहम्मद की प्रमुख शिक्षाएं क्या हैं। यानी कि उन्होंने जो अपना संदेश दिया वो ठीक है, अब वो एक संदेश वाहक बन गए वो भी ठीक है, लेकिन इन्होंने शिक्षाएं क्या क्या दी हैं, लोगों को बताया क्या, ठीक है, वो शिक्षाएं अब हम जानते हैं क्या है। तो सबसे पहली शिक्षा है, यहाँ पे देख सकते हैं, प्रत्येक मुसलमान को इस बात में विश्वास रखना चाहिए कि अल्लाह एकमात्र पूज्य है और पैगंबर मोहम्मद उसके पैगंबर हैं। अब ये जो आप देख रहे हैं, इसका मतलब क्या है, पहले पूरा सेंटेंस समझिए। देखिए, पैगंबर मोहम्मद ने ये बोला कि प्रत्येक मुसलमान को इस बात में विश्वास रखना होगा कि अगर आप दुनिया में किसी को पूजते हैं तो वो केवल अल्लाह ही पूजनीय होना चाहिए, और जो पैगंबर मोहम्मद हैं यानी कि जो अल्लाह हैं उनके ये पैगंबर हैं, यानी कि उनके ये संदेशवाहक हैं, दूत हैं। ठीक है, फिर आता है दूसरा पॉइंट, प्रत्येक मुसलमान को दिन में पाँच बार नमाज अदा करना अनिवार्य है। यानी कि जो भी व्यक्ति मुस्लिम धर्म को अपनाएगा, जो इस्लाम धर्म को अपनाएगा, उसको प्रत्येक दिन में पाँच बार नमाज पढ़नी ही पढ़नी है। ठीक है, तीसरा आता है निर्धनों को ज़कात एक प्रकार का दान देना चाहिए। यानी कि जो इस्लामिक धर्म से जुड़े हुए लोग अपने, चाहे वो दूसरे धर्म के हों, ठीक है, चाहे वो अपने ही धर्म के गरीब लोग हों, तो उन्हें एक प्रकार का दान देना चाहिए जिसे कहते हैं ज़कात। ठीक है, तीन शिक्षाएं हो गई। उसके बाद चौथी शिक्षा है, इस्लाम को मानने वालों को रमज़ान के महीने में रोज़े रखने चाहिए। यानी कि इस्लाम को जो लोग मानते हैं उनको रखने वालों को क्या करने चाहिए, रोज़े रखने चाहिए। ठीक है, प्रत्येक मुसलमान को अपने जीवन काल में एक बार काबा की यानी कि हज की यात्रा करना आवश्यक है। अभी ये काबा क्या है इसके बारे में अभी हम आगे जानेंगे। ठीक है, तो लास्ट हमारी क्या हुई कि प्रत्येक मुसलमान को अपने जीवन काल में एक बार, कम से कम एक बार काबा यानी कि हज की यात्रा करनी चाहिए। ठीक है, तो ये थी पाँच छः जो मुख्य शिक्षाएं थी हज़रत पैगंबर हज़रत मोहम्मद के द्वारा लोगों को दी गई। ठीक है, तो वो क्या थी आपको पता चली। अब हम बात करते हैं पैगंबर मोहम्मद और उनके कुछ स्थलों के बारे में। तो ठीक है, तो स्थल कौन कौन से, एक तो यहाँ पे काबा है, ठीक है, उसके बाद दूसरा है हिजरा। तो सबसे पहले हम काबा के बारे में जानते हैं। तो देखिए, काबा एक घनाकार ऊंचा ढांचा वाला अरबी समाज का धार्मिक स्थल है। यानी कि काबा एक बहुत ही ऊंचा और घनाकार का घनाभ आकार वाला एक धार्मिक स्थल है, इसे काबा कहा जाता है, जो कि मक्का में स्थित है, जिसमें बुत रखे रखे हुए थे और हर वर्ष वहाँ के लोग इस इबादत गाह यानी कि धार्मिक यात्रा यहाँ पर करते हैं, जिसे हज कहते हैं। यानी कि इस काबा में बुत रखे हुए हैं, बुत इन द सेंस कि मतलब कि वहाँ पे कुछ मूर्तियाँ रखी हुई हैं, मूर्तियाँ नहीं कहेंगे। जैसे आपने देखा होगा कि इस्लाम धर्म में क्या कहते हैं, जब लोग मर जाते हैं तो उन्हें दफनाते नहीं हैं, बल्कि उनको एक डब्बे में ऐसे पैक करके और उनकी आ, मतलब समाधि जैसे बना देते हैं उस तरह से। ठीक है, तो इसमें बुत रखे हुए थे। ठीक है, किसके बुत रखे हुए थे? पैगंबर मोहम्मद यानी कि अल्लाह के इसमें बुत रखे हुए थे। और हर वर्ष वहाँ के लोग इस इबादत गाह किसका, काबा का, यहाँ पे धार्मिक यात्रा करने आते हैं, जिसे हज कहा जाता है। ठीक है, उसके बाद दूसरा पॉइंट, मक्का यमन सीरिया के बीच एक व्यापारी मार्गों के चौराहे पर स्थित है। अब देखिए मक्का काफ़ी प्रसिद्ध हुआ, इसका एक सबसे बड़ा कारण ये है कि मक्का जो है वो यमन और सीरिया के बीच के व्यापारी मार्गों के चौराहों पर स्थित है। मान लीजिए देखिए मक्का यहाँ पे स्थित है, ये मक्का है, ठीक है, तो मक्का इन राहों यहाँ पे स्थित है। तो अब अब देखिए इधर से सौ लोग आ रहे हैं, इधर से सौ लोग आ रहे हैं, इधर से भी सौ लोग आ रहे हैं, इधर से भी सौ लोग, तो चार सौ लोग इस मक्का को देखेंगे। अब जब मक्का को देखेंगे तो उन्हें पता है कि हमें अपने जीवन काल में एक बार कम से कम इसकी यात्रा करनी ही है, तो सब लोग यहाँ आएंगे। इसलिए क्या है कि ये एक बहुत बड़ा मतलब कि प्रसिद्ध स्थल बन चुका है, ठीक है, आई बात आपको समझ में। फिर अगला है लास्ट है कि काबा को एक ऐसी पवित्र जगह हरम माना जाता था जहाँ हिंसा वर्जित थी और सभी दर्शनार्थियों को सुरक्षा प्रदान की जाती थी। यानी कि काबा को एक ऐसी पवित्र जगह माना जाता है, हरम माना जाता है, जहाँ पर कोई भी व्यक्ति किसी भी प्रकार की किसी भी व्यक्ति के साथ कोई हिंसा नहीं करता था और वहाँ पे आने वाले जितने भी दर्शनार्थी थे, जो वहाँ पे दर्शन करने के लिए आते थे, इबादत करने के लिए आते थे, उन्हें सुरक्षा प्रदान की जाती थी, ठीक है। तो ये हुआ काबा किसे कहते हैं। अब हम जानते हैं हिजरा क्या होता है। तो देखिए हिजरा के बारे में, हिजरा इस्लाम के शुरुआती दिनों में पैगंबर मोहम्मद का मक्का और उसकी इबादत गाह पर कब्जा था। यानी कि इस्लाम के जो शुरुआती दिन थे उस समय जो पैगंबर मोहम्मद थे उनका मक्का और उसके इबादत गाह, यहाँ पे एक एक तो मक्का है, ठीक है, एक तो वहाँ पे जहाँ पर इबादत होती थी उस पर इन्होंने कब्जा कर लिया था। किन्होंने? पैगंबर मोहम्मद ने, क्योंकि इन्होंने बोला था केवल अल्लाह की ही पूजा करनी चाहिए। जो जो चीज़ इन्होंने बोली थी उसके अकॉर्डिंग इन्होंने इस पर कब्जा कर लिया था, ठीक है। उसके बाद एक मिनट, हाँ बड़ा ही रहने देते हैं इसको। मक्का के जो समृद्ध लोग थे जिन्हें देवी देवताओं को ठुकराया जाना बुरा लगा था, यानी कि मक्का के समृद्ध लोग जिन्हें देवी देवताओं का ठुकराया जाना बुरा लगा था, जिन्होंने इस्लाम जैसे नए धर्म को मक्का की प्रतिष्ठा समृद्धि के लिए खतरा समझते समझते थे, उन लोगों ने पैगंबर मोहम्मद का ज़बरदस्त विरोध किया। यानी कि जो लोग इस्लाम जैसे नए धर्म को नहीं मानते थे और जो देवी देवताओं को ठुकराया जा रहा था, यानी कि इस्लाम के अलावा जो दूसरे धर्म के लोग थे, उन्होंने पैगंबर मोहम्मद का ज़बरदस्त विरोध किया, जिससे वे उनके अनुयायियों को मक्का छोड़कर मदीना जाना पड़ा। यानी कि पैगंबर मोहम्मद के अनुयायियों को दूसरे धर्म के लोगों का विरोध सहन करना पड़ा और वे अपना जो मक्का छोड़ के मदीना जाने के लिए मजबूर हो गए।
उनकी इस यात्रा को हिजरा कहा जाता है। इसी दिन से मुसलमानों मुसलमानों का हिजरी कैलेंडर की शुरुआत हुई। ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है, दो नंबर का भी है, चार नंबर का भी है कि मुस्लिम कैलेंडर में हिजरी मतलब जो हिजरी कैलेंडर है उसकी शुरुआत कैसे हुई। तो हिजरी कैलेंडर की शुरुआत कैसे हुई ये आपको पता चली, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। एक तो काबा और हिजरा क्या होता है इनके बारे में। तो चौथा पॉइंट क्या था हमारा कि पैगंबर मोहम्मद और कुछ स्थल। तो पहले हमने जाना काबा के बारे में, ठीक है, उसके बाद हमने हिजरा के बारे में जाना, हिजरा क्या होता है। अब एक लास्ट टॉपिक बचता है आज की इस वीडियो का, उसके बाद हम कल आ, मतलब अगली वीडियो में जानेंगे। यह पैगंबर मोहम्मद द्वारा इस्लाम की स्थापना है। यानी कि देखिए उन्होंने शिक्षा दे दी, एक शिक्षा दे दी, एक संदेशवाहक बता दिए, ये बहुत सारी चीज़ें कर दी, लेकिन उसके बावजूद भी इन्होंने एक बहुत बेहद तरीके से इस्लाम धर्म को कैसे स्थापित किया उसके बारे में अब हम जानते हैं, ठीक है। तो देखिए सबसे पहला इसमें टॉपिक है, सॉरी पॉइंट है, उम्मा को एक बड़े समुदाय के रूप में बदल दिया गया। अब ये उम्मा क्या है, देखिए जैसे आपने सुना होगा शिया सुन्नी के बारे में, ठीक है, वैसे ही इस्लाम धर्म में उम्मा जो था एक बहुत बड़ा समुदाय के रूप में इन्होंने बदल दिया, कि इन्होंने पैगंबर मोहम्मद ने, ताकि मदीना के बहुदेववादियों और यहूदियों को पैगंबर मोहम्मद के राजनीतिक नेतृत्व के अंतर्गत लाया जा सके। यानी कि इन्होंने एक राजनीतिक चाल खेली, किन्होंने, पैगंबर मोहम्मद ने क्या चाल खेली कि उम्मा को एक बड़ा समुदाय बना दिया गया, ठीक है। जब एक उम्मा को एक बड़ा समुदाय बना दिया तो सिंपल सी बात है कि जो बहुदेववादी थे, जो यहूदी थे, वो पैगंबर मोहम्मद के अंतर्गत मतलब कि उन्हें झुका देते हैं, ठीक है। तो ये उन्होंने एक राजनीतिक खेल खेला, ठीक है। फिर दूसरी बात आती है पैगंबर, एक सेकेंड, हाँ, दूसरा पॉइंट आता है कि पैगंबर मोहम्मद ने कर्म कांडों जैसे उपवास और नैतिक सिद्धांतों को बढ़ाकर उन्हें परिष्कृत कर धर्म को अपने अनुयायियों के लिए मजबूत बनाया। यानी कि पैगंबर मोहम्मद ने जो कर्मकांड जैसे उपवास और नैतिक सिद्धांतों को बढ़ाया, ठीक है, और उन्हें परिष्कृत किया, यानी कि उन्हें और अच्छा बताया और धर्म को अपने अनुयायियों के लिए मजबूत किया। वहीं अगला पॉइंट है कि मुस्लिम समुदाय कृषि और व्यापार से प्राप्त होने वाले राजस्व और इसके अलावा खैरात कर ज़कात से जीवित रहा। यानी कि जो मुस्लिम समुदाय है वो कृषि से व्याप कृषि और व्यापार से होने वाला जो राजस्व था, यानी कि जो उन्हें राजस्व मिलता था पैगंबर मोहम्मद के जो अनुयायी थे, ठीक है, जो जो कि ये काम संभालते थे, तो उन्हें जो करीब मिलता था उनकी वजह से ये जीवित थे, यानी कि उनकी आय का साधन ये कृषि और व्यापार से आने वाला कर था, ठीक है। उसके बाद पैगंबर मोहम्मद ने पैगंबर मोहम्मद ने समुदाय की सदस्यता के लिए धर्मांतरण एकमात्र कसौटी बनाया। यानी कि पैगंबर मोहम्मद ने अपने धर्म के स, अपने धर्म धार्मिक समुदाय के धर्मांतरण के लिए इसे एक कसौटी बना दिया, यानी कि उन अगर उसकी सदस्यता लेनी है किसकी, पैगंबर मोहम्मद के समुदाय की, तो आपको इस्लाम धर्म में आना होगा, ठीक है। उसके बाद एक सेकेंड, हाँ, उसके बाद बात करते हैं लास्ट पॉइंट की, तो ये है धन एवं अधिक क्षेत्र बढ़ाने के लिए लोग मक्का के काफिलों और निकट के नकली स्थानों पर छापे मारते थे अथवा धावा बोलकर धन लूटते थे। यानी कि कई बार क्या होता था, जब इनके पास धन की कमी हो जाती थी तो ये लोग धन एवं अधिक क्षेत्र बढ़ाने के लिए लोग मक्का के काफिलों और निकट के नकली स्थानों पर छापे मारते थे। अब ये काफिले क्या होते थे, मतलब जो हिजरा वगैरह करने के लिए आए लोग हुआ करते थे, सॉरी हिजरा नहीं, हज करने के लिए जो लोग आया करते थे, यात्रा करने के लिए, उन्हें ये लूट लिया करते थे। और मक्का के आसपास के जितने भी लोग, जितने गांव वगैरह हुआ करते थे छोटे छोटे, उन पर ये छापे मारते थे, धावा बोलकर उनसे ये धन लूट लिया करते थे, ठीक है। तो आपको पता चला कि पैगंबर मोहम्मद के द्वारा इस्लाम की स्थापना कैसे की गई। पहले तो इन्होंने एक राजनीतिक खेल खेला, ठीक है, कर्मकांडों को और बढ़ाया, ठीक है, इनकी राजस्व की प्राप्ति कैसे होती थी, और जो पैगंबर मोहम्मद के समुदाय की सदस्यता के लिए इन्होंने धर्मांतरण अति आवश्यक कर दिया। अब जो एक दूसरा पॉइंट, सॉरी इसका एक लास्ट और पॉइंट बचता है इस वीडियो का, कि पैगंबर मोहम्मद के द्वारा इस्लाम की सुरक्षा कैसे की गई, यानी कि इस्लाम धर्म की सुरक्षा के लिए पैगंबर मोहम्मद ने क्या प्रबंध किए, ठीक है। तो सबसे पहले इन्होंने पांच स्तंभ बताए, राइमा, नमाज, रोजा, जकात और हज को याद करना इस्लाम के पांच स्तंभ हैं। देखिए ये इस टॉपिक से मेल नहीं खाता है, लेकिन आपको ये याद रखना है कि इस्लाम के पांच स्तंभ कौन से हैं। एक है राइमा, दूसरा है नमाज, तीसरा है रोजा, चौथा है जकात और पांचवा है हज, ठीक है। तो देखिए किसी धर्म को जीवित रहना, किसी धर्म का जीवित रहना उस पर विश्वास करने वाले लोगों के जिंदा रहने पर निर्भर करता है। यानी कि अगर कोई धर्म जीवित रहेगा तो वो तभी जीवित रहेगा ना जब उस धर्म से जुड़े हुए लोग जीवित रहेंगे, ठीक है। इसलिए पैगंबर मुहम्मद ने इस्लाम और मुसलमानों की रक्षा की, इस समुदाय के लोगों को आंतरिक रूप से मजबूत बनाया और उन्हें बाहरी खतरों से बचाया। यानी कि उन्होंने क्या किया कि इन लोगों को, यानी कि जो इस्लामिक धर्म के लोग हुआ करते थे, उनको सुरक्षा प्रदान की ताकि आगे चलकर अगर कुछ लोग, मतलब हमारा ये जो धर्म है वो बचा रहे और आगे इसका भी विस्तार होता रहे, ठीक है। इसलिए उन्होंने आंतरिक रूप से इसको मजबूत बनाया और अधिक सुरक्षा की इन्होंने मतलब अधिक सुरक्षा बढ़ाई, ठीक है। उसके बाद उन्होंने सुदृढ़ीकरण और सुरक्षा के लिए मदीना में एक राजनीतिक व्यवस्था को बनाया। मदीना, जहाँ मक्का को छोड़ के जब ये मदीना गए तो वहाँ पर उन्होंने अपने धर्म को और अधिक मजबूत करने के लिए एक राजनीतिक व्यवस्था भी बनाई, ठीक है, जिससे इन लोगों को और मतलब जो बाकी जो धार्मिक लोग हैं उनको सेव किया जा सके। उन्होंने शहर में चल रही कलह को सुलझाया और उम्मा को एक बड़े समुदाय के रूप में बदल दिया, ये तो आपको पता ही है। और पैगंबर मोहम्मद का देहांत सन 632 ईस्वी में हो गया, यानी कि हजरत पैगम सॉरी पैगंबर हजरत मोहम्मद का देहांत सन 632 ईस्वी में हो गया, ठीक है। अब ये जो आज दूसरा टॉपिक है कि खलीफाओं का शासन, इसके बारे में हम कल जानेंगे, ठीक है। यानी कि आ, कल हम इसके बारे में, खलीफाओं के शासन के बारे में, और एक और पॉइंट है आपका उसके बारे में जानेंगे, ठीक है। तो आशा करता हूँ दोस्तों कि आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो ही नहीं, आपको समझ में भी आया होगा कि आपका जो चैप्टर है बेसिकली उसमें दिया क्या गया है, ठीक है। तो आशा करता हूँ दोस्तों कि आज की आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर कर देना, ताकि उन्हें भी अपने इस चैप्टर के बारे में पता चल सके और जान सके कि क्या इस चैप्टर में दिया गया है। तो चलिए दोस्तों, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद। Jai Hind, वंदे मातरम।